नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं One India मैं हूँ आपके साथ प्रशान शर्मा प्रोकबड़ी में आज डबल हेडर में दिगज टीमों के बीच भिरंत देखने को मिलेगी जिसमें शाम का पहला मुकाबला दबंग दिल्ली बनाम जैपुर पिंक पैंथर्स के बीच खेला जाएगा आज ये दोनों टीम एक बार फिर से इस लीग में भिड़ती दिखाए देंगी आखरी बार जब ये दोनों टीमें आपस में भिड़ी थी तब जैपुर पिंक पैंथर्स ने दबंग दिल्ली को इस सीजन की पहली हार का स्वाद चखाया था उस मैच में जैपुर पिंक पैंथर्स ने 30-28 से दबंग दिल्ली को मात दी थी ऐसे में आज दबंग दिल्ली पिछली हार का बदलाल लेने मैच में उतरेगी अगर बात करें दबंग दिल्ली की तो ये टीम इस वक्त अंक तालिका में पहले पायदान पर है इस टीम ने अभी तक 15 मुकाबले खेले हैं जिसमें दबंग दिल्ली को 9 में जीत हासिल हुई है इस टीम के पास दिगज रेडरों की कमी नहीं है चाहें फिर वो विजे मलेक हो या फिर निरज नर्वाल ये टीम हमेशा सही अपने रेडिंग डिपार्टमेंट के दम पर बड़ी जीत हासिल करती आ रही है इस टीम का डिफेंस भी और टीमों से मजबूत नजराता है तो ऐसे में कहा जा सकता है कि दबंग दिल्ली सही माइने में एक बैलन्स टीम नजराती है वहीं बात करें अगर जैपूर पिंग पैंथर्स की तो ये टीम इस सीजन की सबसे अंडर डॉक टीमों में से एक है जिनोंने इस साल ऐसी ऐसी टीमों को हराया है जो कभी नंबर एक के पायदान पर थी जिन में से एक नाम दबंग दिल्ली का भी है इस टीम के रेडर अरजुन देशवाल ने इस टीम को अकेले दम पर कई बड़ी जीत दिलवाई है ऐसे में जैपुर पिंग पैंथर्स चाहेगा कि आज एक बार फिर अरजुन देशवाल अपने रेडिंग की क्षमता से दबंग दिल्ली के डिफेंस को चूर चूर कर दे पिंग पैंथर्स इस वक्त अंक तालिका में आठवे पायदान पर है ऐसे में आगर आज पैंथर्स ने मुकाबला जीत लिया तो एक बार फिर नमबर एक की टीम को हरा कर सीधा टॉप चार में अपनी जगह बना लेगा बागी की तमाम ख़बरों के लिए बन रही है वन इंडिया के साथ